तो चलिए फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करते हैं आप लोग को फिर से A technical youtube channel में। आज हम इस video में बतलाने वाले हैं कि कैसे आप अपने youtube channel का subscriber count hide कर सकते हैं। जी हाँ, कैसे आप अपने subscriber को बंद कर सकते हैं, छुपा सकते हैं, आज हम इस video में बतलाने वाले हैं। आप लोगों ने पहले ऐसा वीडियो देख लिया होगा जिसमें बतलाया जाता है कि कैसे आप अपना subscriber को बंद करें, hide करें, लेकिन वह वैसा सेटिंग आपके mobile पर काम नहीं करता है। तो हम भी एक यूट्यूबर है और हमने भी यह समस्या झेला है, तो इसलिए हम चाहें कि आप लोगों को साथ यह शेयर कर दें कैसे आप अपने subscriber को hide कर सकते हैं एकदम सिंपल तरीका से। तो चलिए हम सबसे पहले लेकर चलते हैं अपने youtube पर, उसके बाद दिखलाते हैं। एक दूसरा चैनल है मेरा, उसको देखिए अभी subscriber आपको दिखला रहा है। देखिए यहाँ चैनल को ओपन करते हैं और उसके बाद देखिए यहाँ अभी चार subscriber दिखला रहा है। तो कैसे हम इसको hide करेंगे आपको दिखला रहे हैं। सबसे पहले आपको जाना होगा अपने क्रोम ब्राउज़र पर और उसके बाद इस तरह से आपका इंटरफेस क्रोम ब्राउज़र का ओपन हो जाएगा। एंड इसके बाद यहाँ अगर youtube का कोई आइकन है तो आप उस पर टैप कीजिए, नहीं है तो आप यहाँ ऊपर में पहले सर्च कर लीजिए youtube डॉट कॉम। तो चलिए हम यहाँ से सर्च करते हैं youtube डॉट कॉम, क्योंकि मेरे में नहीं है यहाँ आइकन। तो सर्च करने के बाद कुछ इस प्रकार से यह इंटरफेस आपका ओपन होने लगेगा। तो चलिए ओपन होने देते हैं। अगर आप में इस तरीक़ा से ओपन नहीं होता है तो आप डेस्कटॉप साइट कर लीजिए। एंड हम भी अपना डेस्कटॉप साइट ओपन करके ही दिखलाते हैं आपको, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए हम यहाँ से करते हैं अपना डेस्कटॉप साइट। उसके लिए आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है। एंड इसके बाद नीचे आपको देखिए यहाँ डेस्कटॉप साइट बॉक्स का जो ऑप्शन है उस पर टैप कर दीजिए। एंड इसके बाद यह डेस्कटॉप साइट में ओपन हो जाएगा आपका यह youtube. तो चलिए हम ओपन होने देते हैं, उसके बाद दिखलाते हैं आगे का प्रोसेस आपको एकदम सिंपल तरीका बतलाएंगे इस hide करने का। तो आप इस तरीका से आप बड़े आसानी से hide कर पाएंगे। तो चलिए यह ओपन हो गया। तो चैनल को लोगो जो दिखाई दे रहा होगा यहाँ ऊपर में, उस पर टैप करना है। एंड टैप करने के बाद देखिए कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इंटरफेस ओपन हो जाएगा तो यहाँ आपको योर चैनल पर जाना है। तो चलिए हम योर चैनल पर क्लिक कर दिया और उसके बाद कुछ इस प्रकार से यह ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको कस्टमाइज चैनल का जो ऑप्शन है यहाँ ऊपर में, उस पर टैप करना है और उसके बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपका ओपन हो जाएगा। चलिए ओपन होने देते हैं, उसके बाद दिखलाते हैं। चलिए ओपन हो रहा है हमारा। यह बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड, आप बड़ी ही आसानी से कर पाएंगे, आपके सौ परसेंट आपको वर्क होगा। चलिए ओपन होने देते हैं, उसके बाद दिखलाते हैं आपको। ओपन होने में कुछ समय लग रहा है। चलिए ओपन हो रहा है, देख सकते हैं। तो देखिए अब ओपन हो गया और उसके बाद यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ नीचे देखिए सेटिंग का जो आइकन होगा नीचे देख सकते हैं, हम दिखला रहे हैं। देखिए यहाँ सेटिंग का जो आइकन है नीचे में, उस पर ही आपको टैप करना है। चलिए यहाँ हम सेटिंग वाले जो आइकन है उस पर टैप करते हैं। एंड टैप करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ दिखाई दे रहा होगा यहाँ सेटिंग का ऑप्शन है, कई सारा सेटिंग है, तो आपको यहाँ जाना है। दूसरे नंबर पर चैनल का जो ऑप्शन है उस पर जाना है। तो चलिए हम चैनल पर टैप करते हैं। टैप करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको एडवांस सेटिंग में जाना है। देखिए बेसिक इन्फॉर्मेशन के बाद एडवांस सेटिंग का जो ऑप्शन है उस पर जाना है एंड इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो इसके बाद देखिए यहाँ subscriber count का जो ऑप्शन है उस पर अभी टिक लगा हुआ है, तो ये टिक आप बंद कर दीजिए, कुछ इस प्रकार से बंद कर दीजिए। और उसके बाद यहाँ नीचे आपको देखिए सेव का जो ऑप्शन है नीचे देख सकते हैं, यहाँ सेव का जो ऑप्शन है उस पर टैप कर दीजिए। टैप करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपका यह इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इस तरीक़ा से देखिए यहाँ आ गया सक्सेसफुल का नीचे। और उसके बाद दिखलाते हैं अब कैसे मेरा वह subscriber count hide हो गया, बंद हो गया। चलिए आप फिर से ओपन करते हैं अपना youtube और उसके बाद दिखलाते हैं। देखिए आप यहाँ बंद हो गया, hide हो गया। तो इस तरीक़ा से आप भी अपने YouTube channel का subscriber count hide कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि टिप्स एंड ट्रिक्स से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर आपको हमेशा मिलता रहता है। तो चलिए आज इतना ही, जय हिंद।